हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल KEYOF SUCCESS में। दोस्तों, बिहार रेलवे group d की तरफ से जो है वो बहुत बड़ी अपडेट है एक, ठीक है, सत्रह तारीख का ये अपडेट है, कल का अपडेट है, ठीक है। तो यहाँ पे हम ऑफिशियली नोटिस दिखाए हैं, जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनका जिनका अभी तक Admit Card Download नहीं हुआ है, ये वीडियो सिर्फ उन्हीं के लिए है, ठीक है ना। वो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है उनके लिए कि आखिर उनका Admit Card क्यों नहीं डाउनलोड हो रहा है, वो अपना application status कैसे देखेंगे, क्योंकि 2019 का ही ये फॉर्म, 2018 का ही फॉर्म भरा हुआ था दो तीन साल पहले का। तो किसी को ये पता नहीं है कि मेरा फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट हुआ है, क्योंकि बीच में साइन का, फ़ोटो का और साइन का भी मतलब एक बार अपडेट आया था कि जिनको अपडेट करना है सही ढंग से कर लीजिए, ठीक है। तो किसी को पता नहीं है कि मेरा फॉर्म जो है वो एक्सेप्ट हुआ या फिर रिजेक्ट हुआ, ठीक है। तो इस वीडियो को देखेंगे आप लोग तो पूरा पूरा समझ में आ जाएगा। देखिए ये है आपका ऑफिशियली नोटिस, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है साफ साफ, यहाँ पे मैं बता रहा हूँ requirement for various post in level one of seventh C P C matrix, ठीक है ना। यहाँ पे एक दो हज़ार उन्नीस से। और देखिए यहाँ पे पहला जो पॉइंट है application status का पहला पॉइंट क्या है, with reference to C E N number R R C एक दो हज़ार उन्नीस for level one post phase, phase wise C B T have, have commenced from सत्रह आठ दो हज़ार बाईस ऑनवर्ड, ठीक है। जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि group d का जो एग्जाम है वो कल से स्टार्ट हो गया है सत्रह तारीख से, ठीक है। तो phase wise C T intimation, intimation slips and e call letter are being issued and can be downloaded through the link provide on the official website of R R B. देखिए यहाँ पे कहा यह गया है कि जो जैसे जैसे आपका फेज वाइज है, ठीक है ना, फेज वाइज सिटी का जो इंटीमेशन लेटर है वो जैसे जैसे आपका एग्जाम हो रहा है उस तरह से जो है वो आपका Admit Card Download हो रहा है, ठीक है। तो जो भी स्टूडेंट्स का अभी तक डाउनलोड नहीं हुआ है तो प्लीज़ हड़बड़ाए नहीं, आपका भी Admit Card Download होगा, ठीक है। जैसे जैसे फेज का एग्जाम आ रहा है उस तरह से आपका जो है वो Admit Card भी डाउनलोड होते जाएगा, ठीक है। लेकिन दूसरी बात क्या है कि ये पॉइंट नंबर दो थोड़ा सा देख लीजिए, ठीक है ना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। एक link is once again provided on the official website of participating R R B for knowing the application status, ठीक है। एक बार फिर से लिंक को जारी कर दिया है, किसके लिए, वंस अगेन यानी कि एक बार फिर से जो है वो लिंक जारी कर दिया है वैसे स्टूडेंट्स के लिए जो कि उनका application status को जानने के लिए, ठीक है ना, कि उनका application status यानी कि फॉर्म जो भाई भरे थे, फिलअप किए थे, तो वो एक्सेप्ट हुआ है या रिजेक्ट हुआ है, ठीक है। जिनका Admit Card नहीं आया है सिर्फ वही, क्योंकि जिनका Admit Card आया तो तो Admit Card Download कर लिए होंगे, ठीक है। जैसे कि आप लोग इसका जानते होंगे कि अक्टूबर तक जो है वो इसका एग्जाम जो है वो चलने वाला है, ठीक है। तो आप लोग जो है वो आरआरबी के जो ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है ना, तो वहाँ पे जाके अपना application status को देख लीजिए। उसमें अगर एक्सेप्ट होगा तो एक्सेप्टेबल होगा और आपका Admit Card आएगा। जैसे जैसे फेज वाइज यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, आपका फेज का नंबर आएगा तो आपका भी Admit Card यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। और आगे देखते हैं, candidate can view the eligibility या फिर इन एलिजिबिलिटी स्टेटस और their application by their application registration number and date of birth. और इस चीज़ को स्टूडेंट जो है वो एलिजिबिलिटी या फिर आप एलिजिबल हैं या फिर इन एलिजिबल हैं, ये जानने के लिए अपना application status जानने के लिए उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, registration number and date of birth उसमें डालिएगा, ठीक है ना। लिंक एक जारी कर दिया गया है rrc group d के वेबसाइट पे, ठीक है ना, ऑफिशियली लिंक, ठीक है। वहाँ पे आप जाइएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालिएगा, आपका वहाँ पे application status दिख जाएगा, ठीक है। वहाँ पे साफ साफ लिखा रहेगा एलिजिबिलिटी है, आप एलिजिबल हैं या फिर इन एलिजिबल हैं। The link will remain active till the competition, completion of the C B T.
ठीक है, ये जो लिंक एक्टिव रहेगा वो कब तक रहेगा, जब तक आपका एग्जाम ना खत्म हो जाए तब तक आपका रहेगा, तो बहुत लंबा समय है, ठीक है। तो ये जो अपडेट लाया है RRC group D की तरफ से, रेलवे की तरफ से, ये बहुत ही अच्छा अपडेट है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स कन्फ्यूजन में थे कि सर मेरा जो है वो रिजेक्ट हुआ या फिर ए, क्या सेलेक्ट हुआ, ठीक है ना, मतलब फॉर्म जो है एक्सेप्ट हुआ या फिर रिजेक्ट हुआ, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग अपने application status को चेंज सॉरी देख सकते हैं, ठीक है। आगे देखते हैं तीसरा नंबर में क्या है कि candidature of all the eligible candidate is purely provisional and is liable to be cancelled at any stage of requirement of the thereafter in case any inconsistency या फिर deficiency in the data furnished by them in our online application for any uh, malpractice on their part comes to the notice of RRB at any stage of the requirement process for even thereafter। देखिए आपका कैंडिडेचर वहाँ पर रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है, बीच में ही रद्द कर दिया जाएगा अगर आपका एप्लीकेशन में कोई भी दिक्कत हो, ठीक है ना, कोई भी अगर आप मिस्टेक कर दिए, कोई भी त्रुटि कर दिए हैं तो आपका कैंडिडेचर जो है वो रद्द हो सकता है आपका एक्सेप्ट होने के बावजूद भी फॉर्म, ठीक है ना। चौथा नंबर पॉइंट देख लीजिए, while every every care has been taken in the preparing the list of provisionally eligible candidate RRB RRC reserve the right of right to rectify and in in advertent error typolo typographical printing mistake, ठीक है ना। अगर आपका प्रिंटिंग मिस्टेक हो गया है, ठीक है ना, आरआरबी की तरफ से, तो RRB RRC regret inability to entertain any correspondence from ineligible candidate, ठीक है ना। तो इसका जो है वो जिम्मेवारी आरआरबी जो है आरआरसी रेलवे वाले नहीं होते, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको एक अलग टाइम दिया गया था, लेकिन आप उस टाइम नहीं किए तो उसका तो बात ही अलग है, ठीक है ना। ये जो चार पॉइंट था आपके लिए बहुत ज़रूरी था, बाकी पाँच और छः पॉइंट जो उतना इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है ना। और जो भी जो है अफवाह सोशल मीडिया पे होता है, ठीक है ना, जो भी अफवाह सोशल मीडिया पे आप अगर आपको मिलता है तो उस अफवाह पे ना जाएँ, ठीक है ना। आपको लिंक जारी कर दिया गया है, आप लिंक के थ्रू जो है वो आप अपना application status को जांच कर लीजिए कि आपका application status reject या फिर सेलेक्ट है, ठीक है ना। तो ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगे, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ये वीडियो जो है वो अपने दोस्तों के पास में शेयर कर दीजिए ताकि उन लोग भी अपना application status जान सके, उनका जो है वो फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या फिर एक्सेप्ट हुआ है दोस्तों, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जो भी नया है चैनल पे तो सब्सक्राइब कर देना एक बार और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, क्योंकि ऐसे ही आने वाले हर वीडियो का अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच पाएगा। तो दोस्तों मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, जय हिंद।